दोस्तों, आज के इस video में हम एक सिंपल RC Plane बनाने वाले हैं। इस प्लेन को बनाने के लिए मैंने 3 mm डेप्रोन यूज़ किया है। चलिए आपको इसकी मैं फ़्लाइट वीडियो दिखाता हूँ। दोस्तों, ये प्लेन मैंने लगभग तीन महीने पहले बना के रखा था, बट उसे उड़ाने के लिए मुझे आज टाइम मिला। दोस्तों, यहाँ पे आप देख सकते हैं हवा कितने ज़ोरों से है और प्लेन को इधर उधर धक्का दे रही है। फिर भी दोस्तों, ये प्लेन बहुत स्टेबल था और कंट्रोल में था। दोस्तों, आगे मैं आपको इस प्लेन के डायमेंशंस दूँगा और कंस्ट्रक्शन की प्रोसेस बताऊँगा, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए। अगर चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। दोस्तों, जैसा कि मैंने पहले बताया था, इस प्लेन को बनाने के लिए मैं 3 mm डेप्रोन यूज़ कर रहा हूँ। डेप्रोन के ऊपर देखिए मैंने हाथ से इस तरह से एक एयरफॉइल शेप बना लिया। बाद में दोस्तों ब्लेड की मदद से इसे मैंने काट लिया। तो अभी यहाँ पे दोस्तों मैंने एक बड़ा सा डेप्रोन का पीस लिया है और अभी हमने जो एयरफॉइल शेप बनाया था उसको मैंने यहाँ पे रख के देखिए मार्किंग कर ली। तो यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं मैंने लगभग नौ पीस बनाए हैं। तो यहाँ पे दोस्तों मैंने और एक डेप्रोन का पीस लिया है, ये हमारे विंग का सेंटर रहेगा। और इसके एक साइड में देखिए मैंने ये एयरफॉइल शेप इस तरह से हॉट ग्लू से चिपका दिया। दोस्तों एयरफॉइल की वजह से विंग का शेप कुछ इस तरह से आ गया है। बाद में दोस्तों मैंने देखिए यहाँ पे चार सपोर्ट लगा दिए। तो यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं इन चारों सपोर्ट को मैंने हॉट ग्लू की मदद से यहाँ पे अपनी जगह पे चिपकाया है। तो यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं एयरफॉइल की वजह से हमारे विंग को एक प्रॉपर शेप मिला है। बाद में दोस्तों मैंने यहाँ पे दो डेप्रोन के पीसेस लिए हैं और उसकी एक साइड में देखिए इस तरह से मैंने कर्व मार्क कर दिया है। इस राउंड को काट के निकालना है। और अभी हमने जो सेंटर वाला सेक्शन बनाया था उस सेंटर वाले सेक्शन में इन दोनों पीसेस को राइट और लेफ्ट साइड में लगाना है। तो यहाँ पे देखिए मैंने ये लेफ्ट साइड वाला पीस यहाँ पे लगाया है। दोस्तों जॉइंट के ऊपर मैंने टेप लगा दी और इसको थोड़ा सा डायहेड्रल एंगल दिया है। इसी के साथ साथ दोस्तों मैंने लेफ्ट और राइट साइड वाले जो हमारे सेक्शन है उनमें एक एक एयर फॉइल का शेप मैंने लगा दिया। तो दोस्तों हमारा विंग अभी कंप्लीट हो चुका है और ये कुछ इस तरह से दिख रहा है। यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने ब्लू और रेड टेप का यूज़ करके जहाँ जहाँ पे हमारे एयर फॉइल का शेप लगा है वहाँ पे मैंने ये ब्लू और रेड टेप देखिए इस तरह से रैप किए हैं। दोस्तों इस टेप को देखिए मैंने नीचे से इस तरह से पास किया है। दोस्तों टेप नीचे से पास करने की वजह से ये विंग अपना शेप प्रॉपरली होल्ड करके रख रहा है। तो अभी दोस्तों मैं फ्यूसलाज के बारे में बताता हूँ। तो ये है दोस्तों इस प्लेन का फ्यूसलाज। दोस्तों यहाँ पे मैंने एक थर्माकोल का पीस यूज़ किया है और उसके नीचे देखिए मैंने एक स्टिक हॉट ग्लू से चिपका दी है और इस स्टिक के दूसरे एंड में दोस्तों हमारा हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल स्टेबलाइजर लगा है। दोस्तों यहाँ पे आगे की तरफ मोटर लगी है, यहाँ पे राइट साइड में ESC लगा है। यहाँ पे दोस्तों मैंने सर्वो को थर्माकोल के अंदर देखिए फंसा दिया है और इसे मैंने हॉट ग्लू से चिपकाया है।
फ्यूसलाज के लेफ़्ट साइड में देखिए यहाँ पे एक सर्वो लगी है, नाइन ग्राम सर्वो, और यहाँ पे मैंने रिसीवर लगाया है। दोस्तों ये receiver F S two A receiver है और काफ़ी हल्का है। दोस्तों ये वाली सर्वो हमारे एलिवेटर को कंट्रोल कर रही है। और यहाँ पे दोस्तों मैंने साइकिल की ब्रेक वायर यूज़ की है। दोस्तों ये वायर काफ़ी फ्लेक्सिबल होती है, आप इसे जैसा चाहे वैसे मोड़ सकते हैं। इस ब्रेक वायर को देखिए मैंने यहाँ पे बाइसिकल स्पोक में लगाया और दोस्तों साइकिल का स्पोक जो है वो सर्वो आर्म में लगा है। यहाँ पे दोस्तों मैंने एक सपोर्ट दिया है, यहाँ पर भी एक सपोर्ट दिया है और यहाँ पर भी मैंने एक सपोर्ट दिया है। दोस्तों ये सपोर्ट मतलब खाली एक प्लास्टिक की ट्यूब है जिसे मैंने हॉट ग्लू से चिपका दिया है। और फाइनली दोस्तों यहाँ पे देखिए हमारा कंट्रोल हॉर्न। दोस्तों फ्यूसलाज के लेफ्ट साइड में देखिए यहाँ पे जो सर्वो लगी है वो रडर को कंट्रोल कर रही है। इस प्लेन में दोस्तों एलेरॉन्स नहीं है, तो टर्न लेने के लिए दोस्तों मैंने रडर यूज़ किया है। दोस्तों इस सर्वो की कंट्रोल आर्म में देखिए एक बाइसिकल स्पोक मैंने लगाया है और इस स्पोक को देखिए यहाँ पे मैंने एक सपोर्ट दिया है। दोस्तों ये सपोर्ट भी एक प्लास्टिक की ट्यूब है जो मैंने हॉट ग्लू से यहाँ पे चिपका दी है और यहाँ पे दोस्तों रडर का कंट्रोल हॉर्न लगा है। दोस्तों ये प्लेन काफ़ी हल्का है और जब हवा नहीं होगी तब ये प्लेन बहुत अच्छी तरह से उड़ेगा। तो यहाँ पे दोस्तों मैं आपको एक इम्पोर्टेंट बात बताना चाहता हूँ। हम लोग फ़िलहाल प्लेन को देखिए लेफ़्ट साइड से देख रहे हैं, तो आप देख सकते हैं मोटर को मैंने थोड़ा सा नीचे की तरफ झुकाया है, इसे डाउन थ्रस्ट कहते हैं और ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अभी दोस्तों हम प्लेन को ऊपर की तरफ से देख रहे हैं, तो आप देख सकते हैं मोटर हल्की सी राइट में झुकी है, लगभग 20 डिग्रीज में। तो दोस्तों यहाँ पे राइट थ्रस्ट देना ज़रूरी है। अगर दोस्तों राइट थ्रस्ट आप नहीं देंगे तो जब ये मोटर घूमेगी तो प्लेन को लेफ़्ट साइड में टिल्ट करेगी और आपका प्लेन ऑटोमेटिकली लेफ़्ट साइड में जाएगा। तो ये दोस्तों इस प्लेन की फर्स्ट फ्लाइट का वीडियो है। यहाँ पे मैंने मोटर को राइट थ्रस्ट नहीं दिया था, तो आप देख सकते हैं प्लेन लेफ़्ट साइड में जा रहा है। तो इसे काउंटर करने के लिए दोस्तों मोटर को मुझे थोड़ा सा राइट साइड में एंगल में लगाना पड़ा। दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइए। Thank you for watching.